Bhuvneshwar Kumar दुनिया के सबसे बेहतरीन स्विंग बॉलर्स में से एक। शुरुआती ओवर्स में जिस तरह से उनकी गेंद हवा में लहराती है, उससे अच्छे से अच्छे बल्लेबाज के पसीने छूट जाते हैं। खासकर इंग्लैंड या उसके आसपास के ग्राउंड्स में तो भुवनेश्वर कहर बनकर टूटते हैं। हालांकि इस तमाम स्विंग के बाद भी भुवी की रफ्तार कभी ऐसी नहीं रही जिससे बल्लेबाजों को कोई खास दिक्कत हो। उनकी गेंद की रफ्तार 130-135 किलोमीटर प्रति घंटा के आसपास रहती है, लेकिन Ireland के खिलाफ मुकाबले में उन्होंने जिस रफ्तार से गेंद डाली उससे हर कोई हक्का बक्का रह गया। जब कोई बॉलर 150 या उससे ज्यादा की रफ्तार से गेंदबाजी करता है तो वो लगातार चर्चा में आ जाता है, लेकिन Ireland के खिलाफ मैच में भुवनेश्वर की गेंद की रफ्तार 200 किलोमीटर प्रति घंटे को भी पार कर गई। वो भी एक बार नहीं बल्कि ऐसा दो बार हुआ। भुवनेश्वर ने जो मैच की पहली गेंद डाली, स्पीडोमीटर पर उसकी रफ्तार 201 किलोमीटर प्रति घंटा मापी गई। वहीं उनकी दूसरी गेंद की रफ्तार इससे भी कहीं ज्यादा 208 किलोमीटर प्रति घंटा मापी गई। मतलब Shoaib Akhtar के द्वारा डाली गई सबसे तेज गेंद से काफी ज्यादा आगे। हालांकि इसकी सच्चाई कुछ और है। Bhuvneshwar Kumar की गेंद की जो रफ्तार स्क्रीन पर दिखाई दी वो तकनीकी खामियों की वजह से थी और इस खामी की वजह से फैंस चौंक गए। सोशल मीडिया पर फैंस ने इसको लेकर काफी मजेदार रिएक्शन भी दिए। Bhuvneshwar Kumar की इस बॉलिंग को लेकर ट्विटर पर मीम्स की बाढ़ आ गई। फैंस ने कई मीम शेयर किए। एक यूजर ने मैच का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए लिखा, Shoaib Akhtar कौन? वहीं एक दूसरे यूजर ने लिखा, Shoaib Akhtar और उमरान मलिक कौन? भुवी ने अब तक की सबसे तेज गेंद फेंकी है, असली तस्वीर अभी ली गई है। वहीं एक अन्य यूजर ने भुवी की दोनों गेंदों का स्क्रीनशॉट शेयर कर लिखा, वर्ल्ड रिकॉर्ड टूटा, भुवी ने 208 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंदबाजी कर अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा। भुवी आज रॉकेट लॉन्च कर रहे हैं, ये अविश्वसनीय है। इससे पहले भी कई बार स्पीडोमीटर ने अपनी तरफ से थोड़ी लंबी फेंक दी थी। साल 2020 में भारत और श्रीलंका के बीच अंडर 19 विश्व कप के दौरान मतीशा पतिराना की गेंद की रफ्तार 175 किलोमीटर प्रति घंटा मापी गई थी, जबकि वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक टेस्ट मैच के दौरान भी ऐसा हुआ था, जब जॉश हेजलवुड की गेंद की रफ्तार 164.2 किलोमीटर प्रति घंटा दिखाई गई थी। वहीं दिल्ली और बैंगलोर के बीच खेले गए एक आईपीएल मैच के दौरान मोर्ने मॉर्कल की गेंद की रफ्तार 173.9 किलोमीटर प्रति घंटा दर्ज की गई थी। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है रविराज ने, इस वीडियो को शूट किया है जतिन ने और मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Lallantop SPORTS. शुक्रिया।